ऑफिसर, स्वागत है आप सभी का ओनली एस के टारगेट Prelims 2021 में। Current Affairs का रिवीजन करेंगे हम एमसीक्यूज के थ्रू। आप ओनली IAS का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं ओनली IAS नथिंग एल्स के नाम से। वहाँ पे आपको यूपीएससी और स्टेट पीसीएस से रिक्विजिट मटेरियल भी मिल जाएगा। तो आपको टेलीग्राम पे जाना है, only IAS nothing else complete लिखना है और आप खुद भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप अपने साथी बंधुओं को भी ज्वाइन करने के लिए बोल सकते हैं। 2022 का डेडिकेटेड Prelims प्रोग्राम शुरू हो रहा है 31 मई से। आपको जाना होगा D P P dot only I S dot in पे। कोई डाउट हो तो आप seven double zero seven nine three one nine one two पे कॉल कर सकते हैं। इस प्रोग्राम के अंदर NCERT videos, NCERT test series, sectional test series, रोजाना 10 एमसीक्यूज़ का भी टेस्ट होगा, फुल लेंथ टेस्ट होगा, सी सेट भी इंक्लूड रहेगा, ऑल इंडिया रैंक। मोबाइल के थ्रू भी यूज़ कर सकते हो, कंप्यूटर के थ्रू भी यूज़ कर सकते हो, हिंदी में भी उपलब्ध ये रहेगा। तो D P P dot only I S dot in पे जाना है, वहाँ जाके आप अपने आप को एनरोल कर सकते हो। पहला क्वेश्चन दिया है नाफेड के बारे में, नेशनल एग्रीकल्चर फेडरेशन के बारे में, ठीक है। आ, यहाँ पे पहला बोला है कि ये एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर आती है। दूसरा है कि ये नोडल एजेंसी है, इसका काम है ऑपरेशन ग्रीन को इम्प्लीमेंट करना। तीसरा बोला है कि ये प्रमोट करती है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के ट्रेड को, साथ ही साथ फॉरेस्ट रिसोर्सेज के ट्रेड को भी ये प्रमोट करती है। नाफेड के बारे में थोड़ा सा भी पता होगा तो आप पहला स्टेटमेंट एलिमिनेट कर पाओगे। ये कोई स्टैचुरी बॉडी नहीं है, ये कोऑपरेटिव्स का एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है। एक तरीके से बोलें तो ये खुद एक अपने आप में कोऑपरेटिव है। पहला अगर गलत हो गया तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाता है, two and three, option number B. देखो पहला तो क्या है कि ये स्टेट को multi state cooperative societies act के तहत रजिस्टर है, क्योंकि ये अलग अलग स्टेट्स के अंदर ऑपरेट करती है। दूसरा ये है कि ऑपरेशन ग्रीन्स के तहत इसको जिम्मेदारी दी गई है प्राइस स्टेबलाइजेशन। कई बार क्या होती है कि फसलों की दाम इतने कम गिर जाते हैं कि कोई बाज़ार में ख़रीदार नहीं मिलता है, तो ऐसी कंडीशन में नाफेड अपने ख़रीद लेती है। नाफेड के पास अपने स्टोर हाउस, वेयर हाउसेस ये सब हैं। नाफेड का काम है कि देश के अंदर एग्रीकल्चर जो प्रोड्यूस है उसकी मार्केटिंग इंक्रीज हो, इंटरस्टेट ट्रेड बढ़े। साथ ही साथ ये एग्रीकल्चर इनपुट जैसे कि सीड हो गया, फर्टिलाइज़र हो गया, ट्रैक्टर वगैरह हो गया, ये सब भी जो है वो किसानों को प्रोवाइड कराती है। क्वेश्चन नंबर 2 दिया है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस, पश्चिमी विक्षोभ के बारे में दिया है। पहला बोला है कि ये नॉन मानसूनल प्रेसिपिटेशन है जो कि वेस्टर्लीज के द्वारा लाए जाते हैं देश में। दूसरा बोला है कि इनके through Mediterranean sea, Caspian sea और ब्लैक सी, यहाँ की जो मॉइस्चर है वो अपने देश के अंदर आ जाती है। तीसरा बोला है कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस हमारे देश की रबी की फसलें जो हैं, स्पेशली अगर बात करें तो वीट के लिए बहुत नुकसानदायक है। देखो वेस्टर्न विक्षोभ, पश्चिमी, पश्चिमी विक्षोभ, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के बारे में तीसरा स्टेटमेंट नहीं गलत है। एनसीईआरटी आपने अगर पढ़ी होगी तो आपको ध्यान होगा कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस हार्मफुल नहीं होते हैं, रबी की फसलों के लिए ये फ़ायदेमंद होते हैं क्योंकि हल्की हल्की इसमें बारिश होती है और ये फ़ायदेमंद रहता है। तीसरा स्टेटमेंट गलत होगा तो पहला अपना सही हो जाएगा, ऑप्शन ए वन एंड टू। देखो वेस्टर्न विक्षोभ में क्या होता है, जो वेस्टर्लीज होती है वो Caspian Sea, Mediterranean, Black Sea, यहाँ पे जो मॉइस्चर होती है, नमी होती है, उसको अपने देश में लेके आती है और फिर अपने देश के अंदर जो है वो बारिश होती है। ठीक है, तो ये नॉन मानसूनल है या बिना मानसून की बारिश है। जनरली ये ठंडी जब होती है नवंबर दिसंबर के महीने में ये आती है। तीसरा बिल्कुल गलत है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस जो हैं उसके वजह से क्या होता है कि हमारी जो रबी की फसलें हैं, खासकर गेहूं की जो फसल है, उसको मदद मिलती है, इससे कोई नुकसान नहीं होता है पश्चिमी विक्षोभ के द्वारा। यहाँ पे आप हिंदी के अंदर भी देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर तीन दिया है, सर्ब पावर रिसेंटली स्कीम लॉन्च की गई है, ये स्कीम किससे रिलेटेड है, क्या ये सोलर एनर्जी प्रोवाइड कराएगी रूरल एरिया में, इनएक्सेसिबल एरियाज में, क्या ये कोस्टल एरियाज के अंदर विंड एनर्जी प्रोवाइड कराएगी, क्या ये महिलाओं को आर्म फोर्सेस के, के अंदर बेटर कैरियर बिल्ड करने का ऑप्शन देगी, क्या ये साइंस और इंजीनियरिंग रिसर्च के अंदर जो जेंडर डिस्पैरिटी है उसको ख़त्म करेगी। तो सर्ब पावर ये जो रिसेंटली स्कीम है ministry of science and technology ने लॉन्च की है, ये जेंडर डिस्पैरिटी को एलिमिनेट करेगी साइंस और इंजीनियरिंग रिसर्च के अंदर। जनरली देखा गया है कि फीमेल जो हैं वो या तो साइंस के एरियाज़ के अंदर आती नहीं है, या रिसर्च के एरियाज़ में आती नहीं है, या फिर कुछ जो इनिशियली फीमेल हैं जो कि साइंस के अंदर इंटरेस्टेड है, बाद में शादी हो जाती है, बच्चे हो जाते हैं, उसकी वजह से वो फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से उन्हें साइंस पे छोड़ना पड़ता है। तो ये सर्ब पावर स्कीम जो है वो रिलीज़ की गई है, promoting opportunities for women in exploratory research, ठीक है, ministry of science and technology के द्वारा। और बेसिकली इसके अंदर यही है कि फेलोशिप प्रोवाइड कराई जाएगी, स्कॉलरशिप भी मिलेगी, रिसर्च ग्रांट भी मिलेगी। मतलब ये है कि रिसर्च करने के लिए आपको पैसे मिलेंगे, पैसे की कमी की वजह से रिसर्च में कोई रुकावट नहीं आनी चाहिए। तो ये इस स्कीम का उद्देश्य है। हिंदी के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर चार के अंदर दिया है periodic labour force survey release किया जाता है MoSPI ministry of statistic planning and implementation के द्वारा। दूसरा दिया है कि जो आठ कोर इंडस्ट्रीज़ हैं हमारे देश के अंदर उनसे रिलेटेड इंडेक्स रिलीज़ किया जाता है सीएसओ, अभी जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा। तीसरा बोला है कि index of industrial production release किया जाता है office of economic adviser under the department of promotion of DPIIT ministry of commerce and industry. Statement number two और थ्री के अगर अंदर अपन जाएं तो जो आठ कोर इंडस्ट्रीज का इंडेक्स है वो सीएसओ रिलीज नहीं करता है, वो office of economic adviser release करता है। दूसरा अपना गलत हो गया।
अब अगर अपन बात करें आईआईपी की, तो आईआईपी रिलीज़ कौन करता है? सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑर्गेनाइजेशन, जो कि अभी एनएसओ है, ठीक है, ये इसको रिलीज़ करता है। पहला बिल्कुल सही है, पीरियोडिक लेबर फोर्स पीएलएफएस एमओएसपीआई ही रिलीज़ करता है। इसमें हम देखते हैं कि देश के अंदर कितने लोग रोज़गार में हैं, कितने लोग बेरोज़गार हैं, गांव के एरिया में कितने रोज़गार मिल रहा है लोगों को, महिलाओं को कितना परसेंटेज है टोटल लेबर फोर्स के अंदर। तो पहला अपना सही हो गया कि एमओएसपीआई इसको रिलीज़ करता है। दूसरा गलत है, देखो कंफ्यूज मत हो जाना, तीन टाइप ये eight core industries, IIP, WPI, CPI, इन सब के अंदर ध्यान में रखना है कि कौन किसको रिलीज़ करता है। और अगर आप आईआईपी की बात करें तो इसको सीएसओ रिलीज़ करता है, बाकी एट कोर इंडस्ट्रीज़ को office of economic adviser release करता है। हिंदी के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर पाँच दिया है कि जो हमारी आठ कोर इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें से चार कोर इंडस्ट्री दी गई है और अब हमें इनका जो वेटेज है आईआईपी के अंदर इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, उसको हमें लगाना है कम से ज़्यादा की ओर, ठीक है। यहाँ पे असेंडिंग, सॉरी यहाँ पे हमें जो है वो असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, पहले कम का लगाना है, फिर ज़्यादा का, फिर उससे ज़्यादा का। रिफाइनरी प्रोडक्ट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टील और कोल। तो अगर चार दिया है तो रिफाइनरी का सबसे ज़्यादा, इलेक्ट्रिसिटी का उससे कम, स्टील का उससे कम, कोल का उससे कम। हमें असेंडिंग ऑर्डर में पूछा है तो चार तीन दो एक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो गया यहाँ पे। अगर हम आठ कोर इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो आईआईपी के अंदर इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के अंदर इनकी 40.27% हिस्सेदारी है, इनका 40.27% वेटेज है। अगर हम बात करें इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में अगर लिखें तो सबसे ज़्यादा आता है रिफाइनरी प्रोडक्ट, फिर आएगा इलेक्ट्रिसिटी, फिर आएगा स्टील, फिर आएगा coal, crude oil, natural gas, cement और फर्टिलाइज़र। दो चीज़ें याद रखो, रिफाइनरी का सबसे ज़्यादा होता है, फर्टिलाइज़र का सबसे कम है। Prelims 2015 के अंदर एक क्वेश्चन आया था कि आईआईपी के अंदर सबसे ज़्यादा वेटेज किसका होता है, उस वक्त इलेक्ट्रिसिटी का सबसे ज़्यादा वेटेज हुआ करता था, ठीक है। तो अगर आप ये ऑर्डर याद रख सकते हो कोई ट्रिक बना के, बाकी अगर कुछ करके तो भी ये काम चल जाएगा। यहाँ पे आप हिंदी के अंदर देख सकते हो। और आज आपको जो सवाल का जवाब देना है वो सवाल है अपना कि ये हमारा जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है डब्ल्यू पी आई, इसको कौन रिलीज़ करता है, ठीक है। होलसेल प्राइस इंडेक्स को कौन रिलीज़ करता है आपको ये बताना है। और आज आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही, कितने आपके सही हुए, कितने आपके गलत हुए, कितने आपने छोड़ दिए, कितने ऐसे सवाल थे जिसमें आपको फिफ्टी फिफ्टी आपने ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, कितने ऐसे थे सिली मिस्टेक, नो आइडिया। इस तरीके का आप चार्ट अपने घर पे ज़रूर बना के रखिए, इससे आपको बहुत मदद मिलेगी अपनी परफॉर्मेंस को ट्रैक करने के अंदर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप अपनी पढ़ाई लिखाई तो चालू रखेंगे ही रखेंगे और इसके साथ आप थोड़ा ध्यान भी रखेंगे क्योंकि कोविड की जो सेकेंड वेव है वो बहुत ख़तरनाक है और बिल्कुल अगर किसी को हो भी गया है या उसको सिम्टम लग रहे हैं तो डॉक्टर से बिल्कुल सलाह ले। ये काफ़ी एक मतलब परेशान करने वाली बीमारी है और मैं खुद अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ इस बीमारी के बारे में। तो बिल्कुल भी आप लापरवाही ना बरतें। अगर खासकर जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई है आपके घर में, आप अपने मदर फादर दादा दादी उनको ज़रूर बोलिए और ख़ुद भी रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, ठीक है। तो ओनली आईएएस से जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। ऑफिसर स्वागत है आप।